चलिए एक बार दोहरा लेते हैं कि हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा। हमने समरूप आकृतियों के बारे में पढ़ा। हमने पढ़ा कि समरूप आकृतियाँ होती क्या हैं। हमने पढ़ा समरूप आकृतियाँ वह होती हैं जिनका आकार तो सेम होता है बट आमाप समान होना आवश्यक नहीं होता है। फिर हमने पढ़ा भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हो और उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में हो। फिर हमने पढ़ा दो त्रिभुज समरूप कब होते हैं। दो त्रिभुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर हो या उनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में हो। फिर हमने आधारभूत समानुपातिक प्रमेय के बारे में चर्चा की, जिसके अनुसार यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो यह अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। फिर हमने उसका विलोम पढ़ा, जो कुछ इस प्रकार था। यदि एक रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करे तो वह तीसरी भुजा के समांतर होती है। फिर हमने समरूपता की कसौटी पढ़ी, जिसमें हमने ट्रिपल ए कसौटी पढ़ी जो कुछ इस प्रकार थी। फिर हमने ट्रिपल एस कसौटी पढ़ी जो कुछ इस प्रकार थी। फिर हमने एस एस कसौटी पढ़ी जो कुछ इस प्रकार थी। फिर हमने समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल के बारे में बात की, जिसमें हमें हमने प्रमेय 6.6 पढ़ा, जिसमें दिया गया था कि दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात इनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। फिर हमने प्रमेय 6.7 पढ़ा जो कुछ इस प्रकार था। फिर हमने पाइथागोरस प्रमेय पढ़ा, जिसके अनुसार एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के योग के बराबर होता है। कर्ण स्क्वायर बराबर ऊंचाई स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। धन्यवाद।